इस वीडियो में आज हम आपको Amit Jain cardekho कंपनी के Co founder और CEO के बारे में बताने जा रहे हैं। वह Shark tank India season 2 के जज हैं। उनको अश्नीर ग्रोवर की जगह रिप्लेस किया गया है। अमित जैन का जन्म 12 नवंबर 1977 में जयपुर, राजस्थान, भारत में हुआ था। उनका जन्म एक मिडिल क्लास हिंदू परिवार में हुआ था। उन्होंने अपनी शुरुआती पढ़ाई Saint Xavier senior secondary school Jaipur से की थी। इसके बाद उन्होंने इंजीनियरिंग करने का फैसला किया था। उन्होंने अपनी मेहनत से देश की सबसे कठिन इंजीनियरिंग एंट्रेंस एग्जाम में अच्छी रैंक लाने में सफल हुए थे। उन्होंने आईआईटी दिल्ली से बीटेक की पढ़ाई पूरा किया था। उनको 1999 में आईआईटी दिल्ली में पढ़ाई के दौरान टीसीएस की तरफ से कैंपस सिलेक्शन में नौकरी लग गई थी। उन्होंने टीसीएस में करीब दो साल काम किया था। इसके बाद उन्होंने 2002 में एक सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट कंपनी ट्रायोलॉजी में काम किया था। उन्होंने उस कंपनी में 2007 तक नौकरी किया था। उन्होंने उस कंपनी में you bill buddy dot com website को बनाने में मदद किया था। उनके पिता अच्छा खासा सेमी प्रीसियस जेम स्टोन का बिजनेस किया करते थे, लेकिन इस बिजनेस में उनका मन नहीं लगता था। जेम स्टोन की बात करें तो वह रतन जो एस्ट्रोलॉजर हमें पहनने की सलाह देते हैं। उनके पिताजी की 2006 में कैंसर के कारण देहांत हो गया था, जिससे उनकी ज़िंदगी पूरी तरह बिखर गई थी। इसलिए उन्होंने अपनी कंपनी की नौकरी छोड़कर अपने घर आ गए थे। इसके बाद उन्होंने कुछ समय अपने पिताजी के जेम स्टोन के बिजनेस में काम किया था। इसके बाद उन्होंने अपनी माता, भाई अनुराग और पत्नी के हौसले के कारण अपना एक नया सॉफ्टवेयर कंपनी शुरू करने का फैसला लिया था। इसलिए उन्होंने 2006 में अपना सारा जमा पूंजी लगाकर Girnar software private limited company शुरू किया था। उन्होंने अपनी कंपनी अपने घर के गैराज में एक छोटा सा ऑफिस से शुरू किया था। उन्होंने पीहू जैन से शादी की है। उनकी पत्नी भी उनका बिजनेस में बहुत हेल्प करती है। उनकी पत्नी Girnar software private limited company को संभाल रही हैं। अमित जैन ने कार देखो कंपनी की शुरुआत कैसे की थी? उन्होंने 2008 में अपने भाई के साथ नई दिल्ली के ऑटो एक्सपो में भाग लेने गए थे। इसके बाद उनको इंटरनेट में कार की बाइंग और सेलिंग की जानकारी मिलने में मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा था। इसके बाद उन्होंने कार देखो डॉट कॉम की शुरुआत किया था। उनको अपनी कंपनी को चलाने के लिए शुरुआती समय में बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा था। उनको कुछ गलती के कारण 2008 के आर्थिक मंदी में शेयर बाजार में एक करोड़ रुपए का नुकसान किया था। इसके बाद उनको 2013 से धीरे-धीरे फंडिंग मिलने लगा। उनकी कंपनी में 2013 में सिकोया कैपिटल ने बड़ी फंडिंग किया था, जिसके कारण उनकी कंपनी देश की लोकप्रिय पोर्टल बन गई है। उनकी कंपनी शुरू से अपने ग्राहकों को कार की बाइंग और सेलिंग की जानकारी दिया करती थी, जिससे बायर को कम खर्चे में अच्छी कार मिल सके। उन्होंने 2022 में ग्राहकों को 15 देश के अलग-अलग बैंक एजेंसी के मदद से कार लोन देने की शुरुआत कर दिया है। मगर आपको कार लोन लेने के लिए आपको कितनी ईएमआई देना होगा, देश के अलग अलग बैंकों में जान लेना चाहिए। देश में पहले उपयोग किया गया कार लोन 40 परसेंट तक की लोन की मंजूरी मिलती थी। मतलब कार को खरीदने के लिए आपको 40 परसेंट तक लोन मिल जाता था और जो पैसे बचेंगे आपको अपने जेब से देने पड़ेंगे कार को खरीदने के लिए। मगर उनकी कंपनी के मदद में आप पिछहत्तर परसेंट तक लोन की मंजूरी मिल सकता है। देश में पहले कार लोन लेने के लिए 12 दिन का समय लगता था, मगर उनकी कंपनी की मदद से आप तीन दिन में लोन की मंजूरी ले सकते हैं। आपको इस वीडियो में कौन सा पार्ट अच्छा लगा कमेंट करके बताएँ।